Good morning class. Today is your maths class. Here is our next topic circle. Circle is closed figure whose all po- points are equidistance from fixed point. एक फिक्स पॉइंट से सब तरफ का इसका डिस्टेंस बराबर होता है। इसकी शेप होती है सर्कल और इसके मेन पार्ट कौन से होते हैं? सेंटर। सेंटर वो पॉइंट होता है जिससे हर जगह की वॉल पे दूरी बराबर होती है। दूसरा होता है रेडियस। रेडियस बोलते हैं सेंटर से और कॉर्नर तक की लाइन को। ये जो लाइन होती है ना आधी, इसे हम बोलेंगे रेडियस। ये यहाँ से यहाँ पे भी हो सकता है, यहाँ से यहाँ पे भी हो सकता है। बहुत सारे इन्फिनाइट नंबर ऑफ रेडियस एक सर्कल में हो सकते हैं। दूसरा होता है डायमीटर। डायमीटर होता है एक कॉर्नर से दूसरी कॉर्नर की लाइन जो कि बीच सर्कल को कट कर रही है, ठीक है, वो आपका कहलाता है डायमीटर। यानी कि इस लाइन से यहाँ तक ये फुल लाइन होती है, ये डायमीटर होता है और रेडियस जो होता है वो डायमीटर का आधा होता है और डायमीटर जो होता है वो रेडियस का फुल होता है, ठीक है। अब हमें मोस्टली क्वेश्चंस में हमको डायमीटर दिया हुआ होता है तो हम उसका रेडियस निकालते हैं कैसे, टू से उसको मल्टीप्लाई कर देते हैं, क्योंकि सॉरी जब रेडियस दिया होता है और डायमीटर निकालना होता है तो हम उसको टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं, और जब डायमीटर दिया होता है और रेडियस निकालना होता है तो हम उसको टू से डिवाइड कर देते हैं। अब मैं इसका यूज़ आपको बताऊंगी। नेक्स्ट है आपके questions, calculate the radius of the circle whose diameters are. Diameters आपको दिए हुए हैं और आपको रेडियस बताना है। तो मैंने आपको बताया डायमीटर का आधा क्या होता है, रेडियस, ठीक है। तो अगर रेडियस आठ सेंटीमीटर है तो इसका हाफ कर देंगे तो क्या हो जाएगा, फोर सेंटीमीटर। रेडियस फिफ्टीन सेंटीमीटर है, इसका हाफ कर देंगे तो क्या हो जाएगा, सेवन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। यानी कि जितना भी डायमीटर आपको दिया हुआ है रेडियस निकालने के लिए हमें उसको हाफ करना होता है, ठीक है। इसके बाकी के क्वेश्चन आप अपने आप कीजिएगा नोटबुक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है calculate the diameter of the circle whose radius are. इसमें आपको उल्टा दिया हुआ है, रेडियस दिया हुआ है। तो अब यहाँ देखो जब हमको डायमीटर दिया हुआ था, था तो हम उसको हाफ कर रहे थे, यहाँ पे आपको रेडियस दिया हुआ है तो हम उसको डबल करेंगे, ठीक है, टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो two into five is equal five centimetre radius दिया हुआ है। डायमीटर निकालने के लिए two into radius two into five is equals to ten centimetre. Radius आपको फोर्टीन सेंटीमीटर दिया हुआ है, डायमीटर निकालने के लिए टू इंटू फोर्टीन यानी कि ट्वेंटी एट सेंटीमीटर। इसके भी कुछ नहीं करना है आपको, सिर्फ जस्ट टू से मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। इन सब क्वेश्चंस में भी आपको यही करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ड्रॉ सर्कल रेडियस। रेडियस दिया हुआ है आपको फाइव सेंटीमीटर। सर्कल बनाने के लिए आप क्या करोगे, सबसे पहले स्केल से एक लाइन खींचोगे फाइव सेंटीमीटर की, ठीक है। उसके बाद इस पॉइंट पे, ये जो इसका सी वाला पॉइंट है ना, यहाँ पे आप कंपास रखोगे और इससे ये सर्कल पूरा बना दोगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है डायमीटर है फोर्टीन सेंटीमीटर। अच्छा, इस क्वेश्चन में आपको क्या कर रखा था, रेडियस दे रखा था, ठीक है, तो इसलिए हमने डायरेक्ट बना दिया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में हमको डायमीटर दे रखा है तो हम पहले क्या करेंगे, इसका रेडियस निकालेंगे। रेडियस निकालने के लिए क्या करते हैं, डायमीटर को आधा करते हैं। तो फोर्टीन डायमीटर है तो रेडियस कितना हो जाएगा, सेवन, ठीक है। तो यहाँ पे हम एक सेवन सेंटीमीटर की लाइन खींचेंगे, उसके बाद यहाँ पे हम अपना कंपास रखेंगे और ये पूरा सर्कल बना देंगे, ठीक है। तो आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है, जहाँ रेडियस दे रखा है वहाँ आप डायरेक्ट बना सकते हो, जहाँ डायमीटर दे रखा है पहले आप डायमीटर निकाल के, डायमीटर से रेडियस निकाल के फिर उस सेंटीमीटर का आप सर्कल बनाओगे, ठीक है? इसी तरीके से आपको ये वाले सारे क्वेश्चंस करने हैं। देखो इसमें रेडियस दे रखा है तो आप डायरेक्ट बना सकते हो, इसमें आपको हाफ करना है, इसमें भी हाफ करना है और इसमें भी डायरेक्ट बना सकते हो। पहले आप स्केल से एक लाइन खींचोगे, लाइन से उसको प्रकार को रख के नापोगे और उसके बाद उसका सर्कल बनाओगे। Next question is identify the type of quadrilaterals and write them in box. यहाँ पे शेप्स दी हुई है, अलग अलग क्वाड्रिलेटरल्स है, यानी कि फोर साइड से बने हुए फिगर्स है, आपको उनके नेम्स लिखने हैं। अब देखो ये कौन सा, ये चारों साइड से इक्वल है, बिल्कुल स्ट्रेट है, तो ये क्या हो गया, स्क्वायर। यहाँ पे देखो आप आमने सामने की अपोजिट साइड्स इक्वल है, तो ये कौन सी शेप हो गई, रेक्टेंगल, ठीक है। अब यहाँ पे भी देखो, लेकिन इसकी साइड्स कैसे हैं, ऐसे हैं, स्लांट दी हुई है, ठीक है। तो ये कौन सी शेप हो जाएगी, है यहाँ पे भी फोर ही साइड्स है, है ये भी इक्वल, लेकिन इसकी जो साइड्स है वो स्लांट दे रखी है, तो ये कौन सी, कौन सा शेप हो जाएगा, पैरेललोग्राम। क्या बोलते हैं इसको, पैरेललोग्राम, ठीक है। अगेन वापस चारों साइड से इक्वल है, तो ये कौन सी शेप हो गई, स्क्वायर, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन आप अपनी नोटबुक में ही कर, सॉरी बुक में ही कर लीजिएगा, और फर्स्ट सेकंड और थर्ड क्वेश्चन आपको अपनी नोटबुक में करने हैं। Okay, bye.